Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे यूएस का election को लेके। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस donald trump, आप election जीत गए हो यूएस में। और अभी अगर देखा जाए सारे जो news चैनल है, जो मीडिया है, हर कोई एनालिसिस कर रहा है कि donald trump कैसे जीता या फिर कितना वोट से जीता, आगे जाके क्यों ये हुआ यूएस में, ये सारा चेंजेस क्यों हुआ, ये सबको लेकर हर कोई बात कर रहा है। तो एग्जैक्टली ये सब टॉपिक में अभी बात करके कोई फायदा नहीं है, क्योंकि अगर आपको यही news जानना है तो आप मेरा चैनल में क्यों आएंगे। ऑब्वियसली हम लोग दूसरा टॉपिक में बात करेंगे, मगर वो टॉपिक जो है वो ऑब्वियसली यूएस का जो election है उसी से रिलेटेड। प्रेजेंटली हम लोग देखें donald trump जीत गए हैं और अभी जाके donald trump अपने तरफ से अपना जो चेंजेस है यूएस में जो लाना है, एग्जैक्टली donald trump इतना सालों से सोच रहे हैं, वो सारा चेंजेस करेंगे। तो नो डाउट हम लोग को आने वाले दिनों में donald trump का जो नीति है या फिर donald trump का जो स्टेप है या फिर उनका जो सोच है वो हम लोग को देखने को मिलेगा। और अगर देखा जाए जियोपॉलिटिकल जो Power है, एग्जैक्टली कुछ दिन पहले रशिया से ये बात सुनने को हम लोग को मिला था कि एक टाइम में हुआ करता था ये जो Power है ये सिर्फ एक ही जगह केंद्रित था, मतलब दुनिया का सिर्फ कुछ लिमिटेड कंट्री के पास ये जो Power है ये सीमित था। और अभी अगर देखा जाए डिफरेंट लोकेशन में ये Power जो है ये डिवाइड हो गया है। और यही Power डिवाइड होने के बाद अचानक से अगर दुनिया के सबसे जो सुपर Power है, जो one of the most important part है, वही यूएस का जो प्रेसिडेंट है वो अगर चेंज हो जाता है, on the other side US का प्रेसिडेंट चेंज होना के साथ साथ ऐसा नहीं है कि भाई पॉलिसीज जो है वो पॉलिसी सेम रहेगा, पॉलिसीज जो है वो भी चेंज हो जाएगा। तो नो डाउट जियोपॉलिटिकली अगर देखा जाए वर्ल्ड का जो Power है या फिर आने वाले वर्ल्ड में क्या होगा या नहीं होगा, ये सब जो डिसीजन है ये काफ़ी चेंजेस हो जाएगा। हो सकता है कि 180 डिग्री चेंजेस भी हम लोग को देखने को मिले। तो चलिए थोड़ा सा हम लोग एनालिसिस करने का कोशिश करते हैं कि फ्यूचर में दुनिया कैसा होगा या फिर क्या-क्या चेंजेस हम लोग को इंस्टेंट देखने मिल सकता है आने वाले कुछ महीने में। पहला जो है वो है आपका यूक्रेन और रशिया का वार। ये वार बहुत पहले से ही चल रहा है और आज भी ये वार चलते जा रहा है। On the other side Ukraine थमने का नाम नहीं ले रहा है, रशिया भी अपनी तरफ से थमने का नाम नहीं ले रहा है। यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं वेस्ट के जितना भी सब है, यूएस के जो चंटू वंटूज है और मेनली जो है यूएस है। ऑन the other side अगर रशिया के पास देखें, रशिया अपने तरफ से नॉर्थ कोरिया के साथ डिफरेंट टाइप ऑफ एग्रीमेंट कर लिया, जिसके वजह से नॉर्थ कोरिया अपना सोल्जर्स भी यूक्रेन फंड में भेज रहा है। इसके अलावा चाइना रशिया को हेल्प कर रहा है, बैकअप कर रहे है। तो ऐसे बहुत कुछ हम लोग को बहुत दिन से सुनने को मिल रहा है। अब हो सकता है कि इसमें जाके ये जो वार है ये खत्म हो जाए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे भी रीजन है। अगर आप donald trump को फॉलो करते हैं तो उनका आप ऑब्वियसली उनका जो अभी election कैंपेन चल रहा था ये भी फॉलो किया है। इसी election कैंपेन में donald trump अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर बोल दिया है कि वो आगे जाकर ज़ेलेंस्की को और भी पैसा या फिर फंडिंग नहीं करेगा या फिर जो भी हथियार यूएस अभी तक दे रहा था ये सब कुछ बंद हो जाएगा। मतलब यूएस से अगर सब कुछ बंद हो जाता है ज़ेलेंस्की के लिए तो नो डाउट यूएस के जो चंटू वंटूज है, जो भी वेस्ट है, कम्प्लीटली वेस्ट से भी जो फंडिंग अभी मिल रहा है, जिसके वजह से इतना सालों से यूक्रेन लड़ पा रहा है रशिया जैसे कंट्री के साथ, ये सब कुछ बंद हो जाएगा। तो आगे जाके ज़ेलेंस्की क्या करेगा?
नो डाउट आगे जाके ज़ेलेंस्की को या सरेंडर करना पड़ेगा या फिर रशिया के साथ बैठ के कोई एग्रीमेंट करना पड़ेगा, कोई पीस एग्रीमेंट। तो हो सकता है ये जो पीस एग्रीमेंट है इसमें इंडिया आगे जाए, क्योंकि पहले भी अगर हम लोग देखें हमारे मोदी जी जब रशिया गए थे at that point of time वो पुतिन के सामने बोला था कि भाई ये जो वार है ये खत्म होना चाहिए। On the other side Modi ji अपने तरफ से यूक्रेन भी गए, दोनों से मीट किया है, मोदी जी अपनी तरफ से कोशिश भी किया था, मगर ये कोशिश कामयाब नहीं हुआ। उसके पीछे एक ही मेजर रीजन है, वो है आपका यूएस में जो बिडेन गवर्नमेंट था, वो बिडेन गवर्नमेंट के लिए बिडेन गवर्नमेंट कभी भी नहीं चाहता कि आगे जाके ये ज़ेलेंस्की का जो वार है या फिर यूक्रेन और रशिया का जो वार है ये खत्म हो। बिडेन गवर्नमेंट हमेशा चाहता है कि भाई रशिया को हम लोग कुछ चमकाते हैं, ऑन द अदर साइड हम लोग हथियार के हिसाब से यूक्रेन को यूज़ करेंगे, मतलब यूक्रेन को यूज़ करके हम लोग रशिया के साथ लड़ेंगे, आगे जाके जो नुकसान होगा वो यूक्रेन का होगा। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे पीठ घुमा के चले आते हैं, एक टाइम में हम लोग को ऐसे ही करेंगे जैसे हम लोग सीरिया में किया या फिर अफगानिस्तान, वही सब सेम फॉर्मूला में भी ये सब कुछ चल रहा है। तो हो सकता है कि आज अगर Kamala Harris जीत जाती है at that point of time, Kamala Harris भी अपने तरफ से यही जो पुराना हम लोग जो चल रहा था जो अभी तक वही सब कुछ चलता, on the other side Trump ये नहीं करेगा। और Trump जब बोलेगा यूक्रेन को कि भाई आगे जाके आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला है, एट that time ज़ेलेंस्की भी चाहेगा कि भाई अब एक काम करो कोई पीस एग्रीमेंट कर दो। अब पीस एग्रीमेंट कौन करेगा? पीस एग्रीमेंट में पहले ही इंडिया अपने तरफ से इनिशिएटिव लिया है हुआ है, हो सकता है कि इंडिया आगे जाए और दोनों कंट्री मतलब रशिया और यूक्रेन के बीच में कोई पीस एग्रीमेंट करे जिससे आगे जाके ये वॉर कम्प्लीटली खत्म हो जाए और ज़ेलेंस्की फिर से अपने तरफ से घूम के रशिया के अगेंस्ट में नहीं लड़ पाए, on the other side Russia जो है वो कम्प्लीटली ठंडा बैठ जाए, क्योंकि रशिया के साथ अगर देखा जाए Trump का उतना कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अब आते हैं सेकंड पॉइंट, वो है चाइना। नो डाउट चाइना जो है ये Donald Trump के कभी फेवरेट था भी नहीं, कभी फेवरेट है भी नहीं और कभी जाके फेवरेट होगा भी नहीं। हम लोग को पता है कि चाइना में बहुत सारा प्रॉब्लम अभी भी चल रहा है। अगर हम लोग देखें इकोनॉमिक प्रॉब्लम जिसमें बैंकिंग सेक्टर है, रियल एस्टेट सेक्टर है, और अभी जाके एक और सेक्टर ऐड हो सकता है, वो है आपका ऑटोमोबाइल सेक्टर, मतलब जो ईवी बनाता है चाइनीज, चाइना में जो ईवी बनता है। जैसे कि हम लोग को पता है चाइना में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल बनता है तो नो डाउट वहाँ का जो कॉस्टिंग है वो सबसे कम है। और प्रेजेंटली बहुत सारे चाइनीज का कंपनी, जैसे कि आप BYD को ले लीजिए, वो अपनी तरफ से डिफरेंट कंट्री में जाके बिजनेस कर रहे हैं, वो यूएस के मार्केट या फिर यूरोपियन मार्केट में भी घुस गया है, अपने तरफ से बिजनेस कर रहे हैं। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Donald Trump के अभी जो one of the most favourite है वो है आपका एलन मस्क, जिसका खुद का कंपनी है टेस्ला। नो डाउट टेस्ला जो इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाता है, हो सकता है कि कॉस्टिंग में ज़्यादा हो, मगर दुनिया में one of the best electric vehicle आज के डेट में टेस्ला बनाता है। अब Donald Trump अपने तरफ से जब election लड़ा था at that point of time हम लोग देखे कि बहुत टाइम, मतलब एग्जैक्टली एक huge amount of time Elon Musk ने इन्वेस्ट किया है Donald Trump के पीछे, उनका जो कैंपेन है उसको रन करने में, उसको election में जिताने के लिए। अब जाके Trump का आ गया टाइम कि भाई चलो पे बैक करो। Trump नो डाउट कोई भी चाइनीज कंपनी को यूरोपियन मार्केट में अपने तरफ से कुछ सामान बेचने को नहीं देगा। trump अपने तरफ से इसमें ऐसा कुछ रूल्स लाएगा, ऐसे ही trump ने अपनी तरफ से बोल दिया कि भाई टैक्सेशन का बात कर दिया कि बाहर से जो भी कंपनी आएगा उन लोगों पर जो टैक्स है वो बढ़ा दूंगा। तो trump पहले से इसका हिंट दे के रखा है। आगे जाके मुझे नहीं लगता कोई भी electric vehicle company European market में अपने तरफ से इलेक्ट्रिक व्हीकल सेल कर पाएगा। ऑन द अदर साइड इससे क्या फ़ायदा होगा? इससे जो फ़ायदा होगा सबसे ज़्यादा जो होगा वो है आपका टेस्ला का। नो डाउट टेस्ला अपनी तरफ से प्रोडक्शन करेगा और यूरोपियन पूरा जो मार्केट है, इवन यूएस का जो मार्केट है, हर किसी को टेस्ला ही खरीदना पड़ेगा। तो इससे जो है नो डाउट ये गिव एंड टेक पॉलिसी है। पहले एलन मस्क ने donald trump को दिया, हेल्प किया उसको election जीतने में, अभी donald trump उसको जाके पे बैक करेगा। तो नो डाउट प्रॉब्लम किसका होगा? प्रॉब्लम होगा चाइना का। चाइनीज इकोनॉमी जो है वो सफर करेगा। On the other side China का जो अदर प्रोडक्शन है, जैसे हम लोग को पता है चाइना एक ऐसा कंट्री है जिसका मेन जो इकोनॉमी है वो एक्सपोर्ट बेस है, और ये एक्सपोर्ट का मार्केट अगर हम लोग देखें तो ज़्यादातर जो मार्केट है ये कम्प्लीटली आपका यूरोपियन कंट्री बेस्ड है या फिर यूएस बेस्ड है। तो अब भी जाके donald trump हो सकता है, जैसे वो उन्होंने कहा है कि भाई हम लोग ऐसा रूल लाएंगे, जब इंपोर्ट करेंगे उसमें हम लोग टैक्स और भी डाल देंगे, तो इससे सबसे मेजर जो इशू होगा वो चाइना का, चाइनीज इकोनॉमी आगे जाके सफ़र कर सकता है। तो हो सकता है कि इसके वजह से चाइना अपने तरफ से अभी चाहेगा अपने तरफ से भाई अपना जो सपोर्ट है वो और भी ग्रो करने के लिए। जो जो कंट्री चाइना के साथ आज कनेक्टेड है, पहले तो हम लोग जानते थे कि भाई रशिया कनेक्टेड है, मगर रशिया अभी चाइना के साथ जो रिलेशन है इसमें और कुछ अपने तरफ से एफर्ट नहीं डालेगा। क्यों? क्योंकि रशिया का जो मेजर इशू था वो है आपका यूएस के साथ, यूएस का जो बिडेन गवर्नमेंट के साथ। प्रेजेंटली trump के साथ रशिया का इतना इशू रहने वाला नहीं है। On the other side Ukraine war भी खत्म हो जाएगा, तो आगे जाके रशिया क्यों अपने तरफ से बेकार में खराब बनेगा, या फिर आगे हो सकता है कि trump आगे जाके जो इतना सारा डेढ़ हज़ार सैंक्शंस तो रशिया के ऊपर डाल ही दिया था बिडेन का गवर्नमेंट, अब trump अगर वो सैंक्शंस रिमूव कर दे, इसलिए रशिया बेकार में इसमें सब में घुसेगा नहीं। हाँ, चाइना के साथ अच्छा रिलेशन मेंटेन करेगा, मगर मगर रशिया कभी आगे जाके चाइना को सपोर्ट करने के लिए यूएस के अगेंस्ट में खड़ा नहीं रहेगा डायरेक्टली। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है इसराइल। नो डाउट इसराइल को donald trump अपने तरफ से जो सपोर्ट है वो कम्प्लीटली करेगा। आगे जाके हो सकता है कि ये जो गाज़ा का जो एरिया है, मतलब गाज़ा पट्टी जो है, ये कम्प्लीटली इसराइल का हो जाए। On the other side Israel अगर चाहे तो हो सकता है कि वो लेबनान का साइड में भी अपने तरफ से और भी ज़्यादा जो जगह है वो अपने कंट्री के अंदर लाए। जैसे कि donald trump अपने कैंपेन में बोल ही दिया था कि इसराइल बहुत छोटा सा देश है, हम लोग को लगता है कि इसराइल को थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, अगर बड़ा हो जाता है तो बहुत ही अच्छा है। तो देखा जाए जो ईरान और इसराइल का जो टेंशन अभी ग्रो कर रहा था, इसमें ईएमआई में वार हो रहा था, कभी ये मार रहा था कभी वो मार रहा था, तो ये जो एफर्ट है, मतलब ये जो वार है, ये आगे जाके एस्केलेट हो सकता है, क्योंकि Donald Trump कभी भी नहीं चाहेगा कि ईरान के साथ इसराइल का वार में इसराइल कभी कम पड़े। यूएस अपने तरफ से हो सकता है कि इसराइल को पूरा छूट दे दे, जितना छूट बिडेन का गवर्नमेंट ने भी प्रोवाइड नहीं किया था, trump प्रोवाइड करेगा कि जाओ भाई ईरान को मारो, हम लोग देख लेंगे, जो भी होगा हम लोग देख लेंगे, मैं तो हूँ। और trump का अगर आप एटीट्यूड देखें उसको ऐसे ही लगता है वो इतना मतलब इतना ज़्यादा लेवल पे सोचता, मुझे नहीं लगता कि वो इतना ज़्यादा लेवल पे सोचता है, या फिर उनका दिमाग हो सकता है कि बहुत ज़्यादा फास्ट है जिसकी वजह से वो डिसीजन बहुत फास्ट ले लेता है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए ईरान का जो प्रॉब्लम है ये बढ़ने वाला है। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें ईरान को अभी तक जो सपोर्ट कर रहा था प्रोएक्टिवली, रशिया अपने तरफ से सपोर्ट कर रहा था, मगर रशिया के साथ यूएस का जो प्रॉब्लम है ये कमने वाला है, इसलिए रशिया आगे जाके ईरान को उस लेवल पे सपोर्ट नहीं प्रोवाइड करेगा जो पहले वो कर रहा था। इसके अलावा भी अगर देखा जाए चाइना, चाइना हो सकता है कि ईरान को सपोर्ट करे, मगर चाइना का भी अपने तरफ से आगे प्रॉब्लम आने वाला है, जिससे चाइना भी सोचेगा कि भाई अगर हम लोग ईरान को कम सपोर्ट करते हैं तो at that point of time हो सकता है कि यूएस के साथ हम लोग का जो पंगा है ये उतना जल्दी स्टार्ट ना हो, थोड़ा सा और डिले हो जाए। और हो सकता है कि फिर भी चाइना का सोच है तो ईरान को आगे आके सबके सामने सपोर्ट करे, मगर मुझे नहीं लगता कि पहले जैसे सपोर्ट मिल रहा था ईरान को चाइना या फिर रशिया से, उस उस लेवल पे फिर से सपोर्ट मिलेगा ईरान को। और नो डाउट बेंजामिन नेतन्याहू काफ़ी खुश होंगे, क्योंकि बेंजामिन नेतन्याहू को आगे जाके और भी Power मिलने वाला है, जिससे वो अपना जो भी विश अभी भी बाकी है, जैसे कि बहुत सारा संगठन आज के डेट में अगर हम लोग हमास को देख ले, हिजबुल्लाह को देख ले, यति को देख ले, ये सारा जो ग्रुप्स है ये सारा ग्रुप्स का मतलब कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगा इन आने वाले दिनों में। कौन करेगा? करेगा इसराइल। हेल्प कौन करेगा? करेगा यूएस। और हो सकता है कि आगे जाके ईरान का भी हालत कुछ हम लोग को मतलब सही नहीं देखने को मिले। इसी पॉइंट में मैं एक मेजर पॉइंट ऐड करना चाहूँगा कि अगर उस लेवल पे ईरान के ऊपर अटैक होता है तो at that point of time हो सकता है कि ईरान का जो ऑयल स्टोरेज है ये सब में भी अटैक हो, जिससे आगे जाके वर्ल्ड में ये जो फ्यूल है मतलब जो क्रूड ऑयल है इसका प्राइस भी हाइक हो सकता है। जबकि ओपेक अपनी तरफ से पहले बोला था कि अगर ऐसा कुछ होता है at that point of time वो लोग अपना जो प्रोडक्शन है वो बढ़ा देगा, मगर उस वो भी एक टाइम टेकिंग है, आगे जाके ये एक नेक्स्ट लेवल पे हो सकता है। मगर ईरान को आगे कौन कौन कंट्री सपोर्ट करता है या नहीं करता है वो हम लोगों को देखने के लिए वेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है हम लोगों का प्यारा पड़ोसी बांग्लादेश को लेकर। जैसे कि हम लोग को पता है मोहम्मद यूनिस अभी तक जो भी कर रहा था एग्जैक्टली उनसे करवाया जा रहा था यूएस के द्वारा, क्योंकि उनके जो फेवरेट है वो सब यूएस में ही बैठे थे। कुछ भी होता था मोहम्मद यूनिस अपने तरफ से फ़ोन लगाता था, यूएस में परमिशन मांगता था और उसी परमिशन के हिसाब से मोहम्मद यूनिस अपने तरफ से स्टेप ले रहा था। अब जैसे आपको तो पता ही है कि donald trump ने अपने तरफ से बांग्लादेश का जो हिंदूज है उन लोगों का सेफ्टी को लेकर बात किया है। trump ने यह भी कहा है कि बांग्लादेश के हिंदूज के ऊपर जो किया जा रहा है ये काफ़ी गलत है। On the other side Hindu safety को लेकर भी trump ने अपने तरफ से कंसर्न शो किया। हो सकता है कि भाई वो जो स्विंग स्टेट है वहाँ हिंदू वोट्स के लिए trump ने ये बोला है। On the other side Trump अगर बोला है तो अभी election जीतने के बाद नो डाउट trump अपनी तरफ से स्टेप लेगा। अब जो क्वेश्चन अराइज करता है कि मोहम्मद यूनुस अब आगे जाके यूएस में किसको कॉल करेगा, क्योंकि trump का जो गवर्नमेंट है वो मोहम्मद यूनुस को एंटरटेन करने वाला नहीं है और पुराना जो गवर्नमेंट है उनके पास Power नहीं रहा, तो मोहम्मद यूनुस क्या करेगा यूएस में? क्या सिर्फ इंटरिम गवर्नमेंट को चलाने का कोशिश करेगा? On the other side US का जो फंडिंग आ रहा था बांग्लादेश में वो फंडिंग भी अभी नहीं रहेगा। तो आने वाले दिनों में मोहम्मद यूनुस का जो टाइम है इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम अराइज कर सकता है। हो सकता है कि trump अपनी तरफ से कोई मेजर स्टेप ले रिगार्डिंग बांग्लादेश और फिर से शेख हसीना बांग्लादेश में रिटर्न करे और वो अपने तरफ से गवर्नमेंट फॉर्म करे, क्योंकि हम लोग को पता है कि जैसे जब शेख हसीना बांग्लादेश छोड़ी थी at that point of time उन्होंने रिजाइन नहीं किया था, उनको सिर्फ टाइम दिया गया था 45 मिनट्स, आप बांग्लादेश से बाहर चले जाइए अदरवाइज आपके घर पे अटैक होगा। तो नो डाउट अभी बांग्लादेश में भी बहुत सारा चेंजेस आने वाला है जो हम लोग इन फ्यूचर जाके देखेंगे। On the other side Bangladesh में अभी जो नया बांग्लादेश का दोस्त बन रहा था, जैसे कि पाकिस्तान को ले लीजिए या फिर बांग्लादेश में ये डिफरेंट जो ग्रुप्स, जो टेररिस्ट ग्रुप अपनी तरफ से एक्टिव हो रहा था, उन लोगों का क्या होगा ना, उन लोगों को फंडिंग मिलने वाला है आगे जाके। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए बांग्लादेश का इकोनॉमिक कंडीशन सबको पता है, अब वो लोग क्या करेगा। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए सबसे मेजर जो इशू होगा बांग्लादेश में वो है आपका मोहम्मद यूनुस का और उनके जो भी अभी हैंड्स अभी उन्होंने ग्रो किया है लास्ट कुछ महीने में उन लोगों के लिए। तो नो डाउट बांग्लादेश का जो चैप्टर है इसमें हम लोग को बहुत सारा नया एपिसोड देखने को मिलेगा और trump सिर्फ यही नहीं बहुत सारा अलग नया स्टेप भी लेगा। जैसे कि उन्होंने कहा है कि भाई हम लोग जो है टैक्सेशन बढ़ा देंगे इंपोर्ट में at that point of time, ये इंडिया के लिए भी एक मेजर इशू हो सकता है। अब trump आगे जाके क्या करेगा या फिर दुनिया कैसे घूमता है आगे या किसके इशारों में घूमता है वो भी देखने को हम लोगों को मिलेगा। तो नो डाउट donald trump जो election जीता है ये ऐसा एक टाइम है जिस टाइम में वर्ल्ड का जो जियोपॉलिटिकल मूवमेंट हो रहा था उसमें एक चेंजेस का बहुत ज़रूरत था और वही चेंजेस इससे आगे जाके हम लोग को देखने मिले। हो सकता है कि चेंजेस जो है वो पॉजिटिव हो, हो सकता है कि चेंजेस जो है वो नेगेटिव हो। एग्जैक्टली कुछ पॉजिटिव या फिर नेगेटिव नहीं होता है, कोई कंट्री के लिए पॉजिटिव होता है तो दूसरा कंट्री के लिए वो नेगेटिव भी होता है। तो आगे जाके हम लोग को देखना पड़ेगा कि भाई इंडिया के लिए क्या हो रहा है, जो भी हो रहा है आपको पता ही चल जाएगा। ऑन द अदर साइड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँ मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P O L में जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियो में बहुत सारे वीडियोस आपको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ आप ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है आपको क्या देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है, उनको पता चलता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे क्रिएटर हैं, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। इसके अलावा भी मैं आपको बोलना चाहूँगा जब भी चैनल में जा रहे हैं आप सब्सक्राइब करें, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियो जो है वो डिफरेंट टाइम में आएगा। जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंचेगा और आप वो वीडियो देख पाएंगे। और ये वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।